दोस्तों, संदीप साहब का बहुत ही फनी कार्टून आप यहाँ पर देख सकते हैं। एक आम व्यक्ति, गरीब व्यक्ति यहाँ पर साइकिल लेकर खड़ा है, वो खिल्ली उड़ा रहा है एक स्कूटर वाले की, क्योंकि यहाँ पर आप स्कूटर वाले की हालत देख सकते हैं। मोदी जी ने पेट्रोल डीजल के दाम इतने बढ़ा दिए कि वो बेचारा स्कूटर वाला भरता भरता पूरी तरह से नंगा हो चुका है, उसके कपड़े उतर चुके हैं और शायद यहाँ पर स्कूटर का स्टैंड भी जो है वो डाला हुआ है, यानी पूरी तरह से बट्टा बैठ गया है, गाड़ी भी खड़ी हो गई है, कपड़े भी उतर गए हैं स्कूटर वाले के। अब यहाँ पर आप दूसरी पिक्चर में आप देख सकते हैं, ये स्कूटर वाला इस साइकिल वाले की खिल्ली उड़ा रहा है। अब ये क्यों उड़ा रहा है, ऊपर हेडलाइन आप पढ़िए, GST hiked on clothes and footwear, यानी रिसेंटली मोदी जी ने जो Footwear पर और क्लॉथ्स पर जो जीएसटी बढ़ाई है पाँच परसेंट से लेकर बारह परसेंट तक, जो एकदम से दाम मोदी जी ने बढ़ा दिया है कपड़ों और जूतों पर। अब बेचारे ये गरीब आदमी के कपड़े भी उतर गए हैं, जूते भी उतर गए हैं, आप देख सकते हैं इसके पैर में भी जूते नहीं है। ऊपर की पिक में आप देख सकते हैं जूते हैं, नीचे की पिक में बेचारे के जूते और कपड़े भी उतर गए हैं। दोस्तों, महंगाई को रोकने में ये सरकार इस लेवल में फेल हो चुकी है, आप सोच सकते हैं। अगले पांच राज्यों के चुनाव होने के बावजूद भी अगर जीएसटी पाँच परसेंट से बारह परसेंट तक बढ़ चुकी है, तो अब ये कहाँ तक बेकाबू हो चुकी है महंगाई, आप सोच सकते हैं। यानी इनको पता है कि भाई चुनाव में इसका बुरा असर पड़ने वाला है, नुकसान होने वाला है, इसके बाद भी अगर इन्होंने दाम बढ़ा दिए हैं तो आप समझ सकते हैं कि ये किस लेवल तक फेल हो चुके हैं। ना इनसे अर्थव्यवस्था संभल रही है, ना इनसे पेपर बच रहा है। रिसेंटली स्टूडेंट्स पेपर एग्जाम देने के लिए गए थे, पता चला पेपर लीक हो गया। तो अब जनता परेशान है कि भाई ना इनसे पेपर संभल रहा है, ना इनसे सरकार संभल रही है, ना महंगाई संभल रही है। दोस्तों, इस जीएसटी जो पाँच से बारह तक बढ़ चुका है, इस पर आप क्या सोचते हैं? आप अपना ओपिनियन हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। Thank you so much guys.